Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं फिर हाजिर हो गई हूँ आपके लिए बहुत ही यूज़फुल किचन टिप्स लेकर। आज की हमारी टिप्स बहुत ही ज़्यादा खास होने वाली हैं, तो वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। वीडियो अगर ज़रा भी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए बिना देरी करते हुए आज की फर्स्ट टिप शुरू कर लेते हैं। आज की जो मेरी फर्स्ट टिप है वो है अदरक और गुड़ को लेकर। हमारे पास ना अदरक है एक गांठ के करीब, थोड़ा सा ही है, ज़्यादा नहीं है। और इसका जो हम आज बनाने वाले हैं ना, वो आप एक दिन बना लीजिए और आप पूरे बरसात और पूरी सर्दी इसका भरपूर उपयोग कीजिए। यहाँ पर सिर्फ इतना अदरक और इतना ही गुड़ आपके लिए काफ़ी है। और इसको ना बनाकर रख लीजिए, जो आपके बच्चे, बड़े, बुज़ुर्ग, आपके लिए, सबके लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो उसको हमें कैसे, किस लिए और क्यों बनाना है वो भी मैं आपको वीडियो में आगे बताऊंगी। अच्छा, अदरक को ना आप बारीक वाले ग्रेटर से ग्रेट कीजिएगा, कूटिएगा मत। इसका भी रीज़न बताऊंगी, क्योंकि जब हम अदरक को कूट लेते हैं खल्लड़ में तो उसके अंदर जो रेशे होते हैं ना, वो भी सारे उसके अंदर कुट जाते हैं और हमें इसके रेशे नहीं डालने हैं, इसका सिर्फ हमें अदरक अदरक डालना है। तो जैसे हम कद्दूकस करते हैं ना, तो आपने देखा होगा जो रेशे होते हैं वो कद्दूकस के ऊपर रह जाते हैं। तो देखिए हमारे ग्रेटर के ऊपर जो सारे रेशे रह गए हैं उन, और जो एक आध नीचे गिर गया उन सबको उठा लेंगे और उन्हें हम डाल देंगे अपनी किसी चाय वगैरह में। और जो नीचे जितना भी अदरक है वो हमें चाहिए। तो इतना अदरक हमारा करीबन पंद्रह से बीस दिन के लिए काफ़ी रहेगा। आप इस रेमेडी को ज़्यादा भी बनाकर रख सकते हैं, छः महीने के लिए भी इकट्ठा बना के रख सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आप इसको रोज़ रोज़ या पंद्रह दिन बाद ही बनाएं। अब आप कर दीजिए गैस को ऑन और उस पर रख दीजिए कोई भी तवा, ठीक है। अगर आप ज़्यादा बना रहे हैं तो कढ़ाई ले लीजिए। तो यहाँ पर मैं पंद्रह दिन के लिए बना रही हूँ, उसके हिसाब से आपको मेजरमेंट बता रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने डेढ़ चम्मच घी अभी लगाया है इसमें। और देसी घी अगर गाय का हो ना तो बहुत ही अच्छा है, नहीं तो जो भी हो आपके पास, भैंस का हो या गाय का हो, वो घी ले लीजिए। ये ध्यान रखिएगा आपको इसमें देसी घी ही डालना है। उसके बाद अदरक को इसमें अच्छे से सिम गैस से भूनते जाना है। गैस ना ज़्यादा तेज़ रखनी है ना ज़्यादा स्लो रखनी है। तो जब तक हमारा ये अदरक भुन रहा है तब तक इसमें हमें अपने आगे जो चीज़ अदरक के बाद हमें गुड़ का इस्तेमाल भी करना है, तो गुड़ को कैसे इस्तेमाल करना है चलिए वो भी तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने आधा पौना चम्मच के करीब घी और लगा दिया है। अब हम गैस को कर दिया हमने सिम, और जब तक ये सिम गैस से पक रहा है तब तक हम अपने गुड़ को क्रश कर लेते हैं। और गुड़ देखिए दो तरह के आते हैं, एक पीला जैसा आता है, एक काला जैसा आता है। अगर काले वाला गुड़ मिल जाए ना तो ये बेस्ट है, तो पीले वाले को मत डालिएगा। अगर ना मिले तो पीला वाला भी चल जाएगा। अगर पीला वाला डाल रहे हैं तो उसका भी मैं आगे बताऊंगी उसके साथ आपको क्या करना है जिससे कि ये काले वाले गुड़ की तरह आपको रिजल्ट दे। तो यहाँ पर मेरे पास काला गुड़ है तो मैं काले गुड़ को इस तरह चाकू से क्रश कर लूँगी, जिससे कि ये बहुत जल्दी हमारा आगे तैयार हो जाएगा। अगर आप मोटा मोटा डालेंगे ना तो आपको आगे जाके परेशानी होगी। तो इस तरीके से मैं चाकू से इसे क्रश कर रही हूँ और जब तक मैं इसे क्रश कर रही हूँ तब तक आप लोग मुझे कमेंट कर कर बताइए कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है। अगर मुझे आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। साथ ही साथ मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी आज सबसे ज़्यादा कौन सी टिप अच्छी लगी है। साथ ही साथ ये भी बताइएगा कि आप मेरी वीडियो किस गांव या किस शहर से देख रहे हैं, ताकि मैं आपको thanks कर सकूं।
तो देखिए यहाँ पे हमने अदरक को गुड़ को क्रश कर लिया है जितना हमें आज ज़रूरत है। अब हमने जितना अदरक लिया है उसके हिसाब से हमने गुड़ लिया है। अगर इस चीज़ को आप ज़्यादा बना रहे हैं तो आप गुड़ की मात्रा और अदरक की मात्रा दोनों चीज़ बढ़ा दीजिए। तो देखिए ये हमारा अदरक करीबन ऑलमोस्ट पक चुका है। थोड़ा सा और हमें इसे पकाना है, मतलब इसका कलर हल्का सा चेंज होना जाना चाहिए, जलना नहीं चाहिए, सिर्फ पकना चाहिए। तो देखिए हमारा ये तकरीबन पूरा पक चुका है। अब जो हमने गुड़ क्रश किया है उस गुड़ को हम इसमें डाल देंगे। गुड़ डालने के बाद आपको गैस को एकदम सिम रखना है। आप इस चीज़ का विशेष ध्यान रखिएगा, गैस को तेज़ मत कीजिएगा, वरना जो गुड़ है ना आपका जल जाएगा और जो हम बनाने वाले हैं वो उतना रिजल्ट नहीं देगी, जिससे कि फिर आप लोग बोलेंगे इसका कोई फ़ायदा नहीं है। तो देखिए मैंने भी गैस को एकदम सिम किया हुआ है। सिम गैस पर आप इसे गुड़ को मेल्ट कीजिए, एक से डेढ़ मिनट में पूरा गुड़ जो है मेल्ट हो जाता है। अच्छा, गैस बंद करने का टाइम भी एक फ़िक्स है इसमें। जैसे ही आपको दिखे कि इसमें पूरी तरह से ये गुड़ मेल्ट हो गया है और इसमें बबल्स आने लगे हैं साइड में वाइट कलर के, उस टाइम पर आप अपनी गैस को कर दीजिए बंद। और गैस को बंद करने से पहले आप किसी भी प्लेट में या फिर किसी वैसे बर्तन में जितने हिसाब से आप बना रहे हैं थोड़ा सा घी लगा लीजिए। जिस बर्तन में आपको इसे निकालना है उस बर्तन में आपको घी लगा लेना चाहिए, वरना अगर आप ऐसे ही निकाल देंगे ना तो ये बर्तन में चिपक जाएगी। तो यहाँ पर मैंने इस प्लेट में अच्छे से घी लगा दिया है। घी लगाने में कंजूसी मत कीजिएगा, ठीक है। अब हमारा ये गुड़ देखिए मेल्ट हो चुका है। आप देख सकते हैं साइड में एकदम वाइट वाइट हो रहा है ये। इस टाइम पर हमारा ये जो सॉल्यूशन है या कहें हम अपना जो दवाई बना रहे हैं, जो नुस्खा बना रहे हैं, वो पूरा बनकर तैयार हो गया है। तो चलिए अब इसे प्लेट में निकाल लेते हैं। प्लेट में निकालने के बाद आप इसे हल्का सा ठंडा होने दीजिए। ठंडा होने के बाद आप इसको इसे कैसे और किस लिए इस्तेमाल करना है वो भी मैं बताऊंगी। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने इसे ठंडा कर लिया है और उसके बाद आप इसमें से थोड़े-थोड़े से टुकड़े लेकर और इसकी इस तरह से गोलियां बनाकर तैयार कर लीजिए। अब ये गोलियां हमें बनाकर तैयार करनी है, हर साइज़ की बना लीजिए, थोड़ा छोटी भी और थोड़ा बड़ी भी। जैसे आप बच्चों को दे रहे हैं तो थोड़ी छोटी वाली दे दीजिए, अगर बुज़ुर्गों को दे रहे हैं तो बड़ी वाली ले लीजिए, और अगर आप खुद ले रहे हैं तो भी आप बड़ी वाली ले लीजिए। तो इसका फ़ायदा क्या है कि जैसे बरसात का मौसम चल रहा है तब से लेके और आप सर्दियों तक इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे किसी को एलर्जी होती है उस टाइम पर ये बहुत अच्छे से वर्क करती है, या फिर किसी को बलगम है, खांसी है, जुकाम है, बदलते मौसम में मौसम से जो भी परेशानियां होती हैं ना वो सारी इस नुस्खे से सब ठीक रहती हैं। तो आपको अगर बरसात से ही शुरू करना है तो बहुत अच्छा है। मैंने यहाँ पर बना कर रख लिया, इसको अब मैं अपने बच्चों को डेली दूंगी एक गोली, और इसका देने का टाइम है दूध के साथ आप शाम को एक गोली दे दीजिए, जिससे कि ना तो बच्चों को सर्दी होगी, ना बलगम होगा, ना ही एलर्जी होगी जो मौसम के उससे हो जाती है। जैसे बरसात में हो जाती है और जब सर्दियों की स्टार्टिंग होती है या सर्दियाँ होती हैं तो किसी किसी को बहुत ज़्यादा खांसी हो जाती है, बलगम हो जाता है, तो वो सारी चीज़ों को ये कंट्रोल करता है। और आप इन्हें भरकर किसी भी कंटेनर में रख लीजिए, ये ख़राब नहीं होती हैं, एक एक साल तक इनका कुछ भी नहीं बिगड़ता है। तो है ना कमाल की टिप। अगर आपको मेरी ये टिप अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। इसी के साथ चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। तो मेरी जो नेक्स्ट टिप है वो है आटे से रिलेटेड। आप आप लोग सोच रहे होंगे मैं रोटी बनाऊंगी, पूड़ी बनाऊंगी या पराठे बनाऊंगी। मैं कुछ भी नहीं बनाने वाली हूँ, ना आटे से मैं रोटी बनाने वाली हूँ, ना पूड़ी, ना पराठे, कुछ भी नहीं। लेकिन इससे ना मैं बहुत ही काम की चीज़ बनाने वाली हूँ, तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। तो यहाँ पर हमने क्या किया है, आटे को लंबा लंबा कर लिया और उसके छोटे छोटे से टुकड़े कट कर लिए हैं जितने हमें इनकी ज़रूरत है, ठीक है। अब हमने क्या करना है, इस तरह से गोल गोल बॉल बनाई और ये मैं बना रही जा रही हूँ दीपक। जैसे कुछ लोग होते हैं ना कि व्रत करते हैं, पूजा करते हैं या फिर शाम को मंदिर में दीपक जलाने जाते हैं, तो मैं बहुत सिंपल स्टाइल में आपको दीपक बनाना सिखा रही हूँ जिसे बच्चे भी बना लेंगे। तो देखिए इस तरह से हमारे पास अदरक कूटने वाला होता है ना, छोटी सी आटे की लोई लीजिए और उससे आप अपने लिए दीपक बनाकर तैयार कर लीजिए। आप चाहे अगर हाथों से बनाना चाहते हैं तो आप हाथों से बना लीजिए, क्योंकि हर किसी को नहीं आता है, तो उसके लिए ये ट्रिक जो है ना बहुत सिंपल है। इस तरह से गोल बाती वाले भी बताऊंगी, लंबी बाती वाले भी बना, बता, बनाना बताऊंगी मैं आपको, क्योंकि कुछ लोग होते हैं जो लंबी बाती का इस्तेमाल करते हैं और कुछ लोग होते हैं गोल बाती का इस्तेमाल करते हैं। तो इस टाइम पर देखिए ये वाला जो हमने उल्टा खल्लड़ रखा था उससे हमारा गोल बाती का बन जाएगा और जिससे हमने सीधा खल्लड़ रखा उससे हमारा लंबी बाती का बन जाएगा। तो इस तरह से दीपक बनाना बहुत सिंपल है और जब भी आप दीपक बनाने बनाने में दिक्कत हो रही हो तो आप इस टिप को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो देखिए मैं यहाँ पर और दीपक बनाऊंगी, क्योंकि मैं पूजा करती हूँ तो मैं आटे के दीपक ही जलाती हूँ, तो इसलिए मैंने सोचा आप लोगों के साथ भी शेयर कर दूँ। बहुत सिंपल सिंपल सी ट्रिक्स हैं जिनसे आप अपने घर के लिए या अपनी पूजा के लिए या मंदिर के लिए दीपक बना सकते हैं। बहुत ईजिली ये दीपक बन जाते हैं और देखने में काफ़ी खूबसूरत लगते हैं। और ऐसा नहीं है कि इनमें घी नहीं आएगा या जलेंगे नहीं, काफ़ी देर तक जलते हैं। अगर आप चाहते हैं ज़्यादा बड़े बनाना तो बड़े भी बना सकते हैं। मैंने यहाँ पर दोनों साइज़ से बनाए हैं, बड़े वाले भी और छोटे वाले भी। तो चलिए इनमें बाती रख कर भी दिखाती हूँ आपको। जो गोल वाले हैं उनमें गोल बाती और जो लंबी बाती वाले हैं लंबी बाती, उनमें रख कर और आपको जला कर भी दिखाऊँ। काफ़ी अच्छी तरीके से ये दीपक हमारे जलते हैं। तो है ना कमाल की टिप। अगर आपको मेरी ये टिप अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। तो जो मेरी नेक्स्ट टिप है वो है डिटर्जेंट पाउडर को लेकर। आपने देखा होगा आप लोग हमेशा डिटर्जेंट पाउडर को खोलकर और इस तरह के कंटेनर्स में भरकर रख देते हैं, लेकिन क्या देखा है आपने बरसात के टाइम में ना ये कंटेनर्स में भी सील जाता है और सीलने के बाद ना आप कभी भी देख लीजिएगा जो हमारा डिटर्जेंट पाउडर होता है वो उतने अच्छे से क्लीनिंग नहीं करता है जितना ये कि बिल्कुल ड्राई फॉर्म में होता है तब। तो आपने क्या करना है, आपने जो पैकेट खोलते हैं जैसे आप वैसे पैकेट को खोल लीजिए और आप इस तरह के डब्बे में ना रख कर आप इस तरह के डब्बे में मत रखिए जब बरसात का टाइम चल रहा है तब। और खोलने के लिए इसे छोटा सा होल कीजिए, देखिए जैसे मैंने काटा है ना बस उसी तरीके से। और उसके बाद आप इस कंटेनर को तो उठा के साइड में रख दीजिए और कोई भी बॉटल का ऊपर वाला पार्ट ले लीजिए और अपने इस पार्ट को इसके अंदर सेट कर दीजिए। इससे क्या होगा कि यही जो सर्फ का पैकेट है इसी को आप इस समय अपना जो बरसात का मौसम है ना इसी को कंटेनर बना लीजिए, जिससे क्या होगा कि इसमें सर्फ बिल्कुल भी सीलेगा नहीं, क्योंकि डब्बे का मुँह जो होता है ना वो काफ़ी बड़ा होता है, उसमें ना चाहते हुए भी बारिश की वजह से मॉइस्चराइज़र चला ही जाता है। तो मॉइस्चर चले जाने की वजह से हमारा जो डिटर्जेंट है वो सील जाता है। और उसके बाद ऊपर से इसमें आप टेप लगा दीजिए। तो जो मेरी नेक्स्ट टिप है वो है खीर से लेकर। खीर जब भी हम बनाते हैं तो हमेशा ड्राई फ्रूट्स तो डालते ही हैं, तो आप लोग भी ड्राई फ्रूट्स कट करके ही डालते होंगे जो भी ड्राई फ्रूट्स डालते हैं। तो यहाँ पर मैं ले रही हूँ बादाम। बादाम भी हम लोग नॉर्मली ज़्यादातर लोग इसी तरह से कट कर कर डाल देते हैं, लेकिन बादाम को अगर हम ऐसे ही छिलके समेत कट करके डाल देते हैं ना तो होता क्या है, जब हम खीर बनाते हैं तो इसके छिलके जो हैं अलग हो जाते हैं और बादाम जो है वो अलग हो जाते हैं, जिससे ना कि बादाम के छिलके गले में कई बार चिपक जाते हैं और कई बार इन बच्चों को खाना अच्छा भी नहीं लगता है। तो जब हम कट कर लेते हैं तो उसके बाद तो इनका छिलका निकालना बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं होता है। तो उसके लिए आप क्या कीजिए, आप बादाम को ना ऐसे मत काटिए। जब भी आपको बादाम खीर में डालने हो तो उन्हें पाँच मिनट पहले थोड़ा सा गुनगुने पानी में डाल दीजिए, जिससे कि उनका छिलका सॉफ्ट हो जाएगा और आप उनको छिलके को निकाल कर उसके बाद कट करके खीर में डाल दीजिए, जिससे ना खीर का स्वाद भी अच्छा लगेगा और देखने में भी अच्छी लगेगी। क्योंकि जब बादाम को हम छिलके समेत डाल देते हैं ना, सारे बादाम के जो छिलके हैं वो खीर के ऊपर आ जाते हैं और वो देखने में भी अच्छी नहीं लगती और बच्चे उसे खाना भी पसंद नहीं करते हैं। तो I hope आपको मेरी सभी टिप्स पसंद आई होंगी। पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए ऐसी अमेजिंग टिप्स और ट्रिक्स के साथ मैं मिलूंगी आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।